चलिए शुरुआत करते हैं। आओ रानी हम ढोएं पाल की नामक प्रसिद्ध कविता की रचना किस कवि ने की है? त्रिलोचन, धूमिल, नागार्जुन या दिनकर? सही उत्तर है सी, नागार्जुन ने। दूसरा प्रश्न, निम्न में से प्रगतिवाद के संबंध में कौन सा कथन गलत है? तो प्रगतिवाद में शोषण का विरोध है, प्रगतिवाद में धर्म और ईश्वर पर अनास्था व्यक्त की गई है, शोषितों के प्रति सहानुभूति व्यक्त की गई है, या स्थूल सौंदर्य के स्थान पर सूक्ष्म मानवीय सौंदर्य का चित्रण है। बताइए गलत। सही उत्तर है डी, डी यहाँ पर गलत है। मारो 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 हंसिया, हिंसा और अहिंसा क्या है, यह पंक्ति किस कवि की है? केदारनाथ अग्रवाल, रामविलास शर्मा, रांगेय राघव या नागार्जुन? सही उत्तर है ए, केदारनाथ अग्रवाल। चौथा प्रश्न, ऐसे प्रगतिवादी कवि जो बड़े कवि, कवि तो नहीं बन पाए किंतु बड़े आलोचक जरूर बन गए। यहाँ पे थोड़ा सा मिसटाइप हो गया, कवि है यहाँ पर। तो रामविलास शर्मा है वो, प्रकाश चंद गुप्त, नागार्जुन या केदारनाथ अग्रवाल। तो सही उत्तर होगा इसमें ए, रामविलास शर्मा के लिए आई गई है। पांचवा प्रश्न, सन 1938 में पंत ने किस प्रगतिशील विचारधारा के पत्र का संपादन किया था? आगामी कल, रूपाब, सूर्योदय या हंस? सही उत्तर है बी, रूपाब। ये अपने अध्यायों के अंदर भी आया हुआ है। प्रगतिवाद की प्रमुख प्रवृत्तियों में से कौन सी प्रवृत्ति नहीं थी? इसमें है कि ये मार्क्सवादी चिंतन धारा पर आधारित है, ये तो है। ये सामाजिक यथार्थ को साहित्य का उद्देश्य मानता है, बिल्कुल है। यह भाषा के सरल अभिधात्मक रूप का समर्थक रहा, यहाँ मिसटाइप हो गई, यहाँ पर है अभिधात्मक रूप का समर्थक रहा। इसमें प्रकृति चित्रण को प्रधानता दी गई है, तो ये यहाँ पर चौथा विकल्प जो गलत है। सातवां देखिए, प्रगतिशील लेखक संघ का अध्यक्ष कौन नहीं रहा? प्रेमचंद, शिवदान सिंह चौहान, पंडित नेहरू, रविंद्रनाथ टैगोर। तो सही उत्तर है इसमें बी, शिवदान सिंह चौहान नहीं रहे। शिवदान सिंह का लेख भारत में प्रगतिशील साहित्य की आवश्यकता किस पत्रिका में प्रकाशित हुआ था? हंस, जागरण, आलोचना, विशाल भारत। सही उत्तर है डी, विशाल भारत के अंदर। नौ नंबर प्रश्न है, नींद के बादल किसकी रचना है? केदारनाथ अग्रवाल, केदारनाथ सिंह, नागार्जुन या दुष्यंत कुमार?
सही उत्तर है ए, केदारनाथ अग्रवाल की है नींद के बादल। आखिरी प्रश्न, इसका उत्तर आप कमेंट में दीजिएगा। जीवन के गान के रचयिता कवि कौन है? विजय देवनारायण शाही, शिवमंगल सिंह सुमन, दुष्यंत कुमार या नागार्जुन? इसका उत्तर आप कमेंट करके दीजिएगा। और जो आदि की आवाज़ चैनल है उसको भी आप सब्सक्राइब कर लें। तुमने कहा था भस्मांकुर वे और तुम के रचनाकार कौन है? नागार्जुन, रणजीत धूमिल, रामदरस मिश्र। सही उत्तर है ए, नागार्जुन। साथ साथ में आप कमेंट भी करते जाएं। कुरुक्षेत्र की रचना में कवि का मूल उद्देश्य क्या है? शोषण का विरोध, प्रतिशोध की भावना का चित्रण, महाभारत की कथा का पुनराख्यान, युद्ध और शांति की समस्या पर गंभीर चिंतन। सही उत्तर है डी। क्या हो जाएगा? डी, युद्ध और शांति की समस्या पर गंभीर चिंतन। तीसरा प्रश्न, दुख सबको मांझता है ये किसने कहा है? निराला, मुक्तिबोध, अज्ञेय, नेमीचंद्र जैन। सही उत्तर है सी, अज्ञेय ने। चौथा प्रश्न है, प्रयोगवाद शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया? बताइए। सही उत्तर बी, नंद दुलारे वाजपेयी ने किया था प्रयोगवाद शब्द का सबसे पहले प्रयोग। वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दें और सभी को शेयर कर दें। हिंदी साहित्य में आधुनिक संवेदना का सूत्रपात माना जाता है नई कविता के प्रकाशन से, प्रगतिशील लेखक संघ की स्थापना से, तार सप्तक के प्रकाशन से या हालावाद के आरंभ से। सही उत्तर है सी, तार सप्तक के प्रकाशन से हिंदी साहित्य में आधुनिक संवेदना का सूत्रपात माना जाता है। छठा प्रश्न, 1947 में अज्ञेय ने किस पत्रिका का संपादन किया जिसके माध्यम से प्रयोगवादी काव्य आंदोलन को शक्ति मिली? प्रतीक, हंस, रूपाभ, समन्वय। सही उत्तर है प्रतीक। उस पत्रिका का क्या नाम था? प्रतीक। सातवां, केदारनाथ सिंह और सर्वेश्वर दयाल सक्सेना का संबंध किस सप्तक से है? तार सप्तक से, दूसरे सप्तक से, तीसरे या चौथे सप्तक से? सही उत्तर है सी, तीसरे सप्तक से। और जितने भी सप्तक हुए हैं, ये तार सप्तक हैं चारों, उनको हिंदी साहित्य इतिहास में अच्छे से ट्रिक बना के अच्छे से समझाया हुआ है कि किस सप्तक में कौन-कौन कवि शामिल है, किन किन कवियों की रचनाएं शामिल है, तो वहाँ पर देख लें, अन्यथा अगली सीरीज के अंदर बता भी दिया जाएगा।
आठवां प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? मुक्तिबोध तार सप्तक से, शमशेर बहादुर सिंह दूसरे सप्तक से संबंधित, कीर्ति चौधरी तीसरे सप्तक, नरेश कुमार मेहता तार सप्तक। सही उत्तर है डी, नरेश कुमार मेहता तार सप्तक, ये यहाँ पर सम्मिलित नहीं है, सही नहीं है, गलत है। तो आप बताइएगा नरेश कुमार मेहता किस सप्तक से संबंधित है? नौ नंबर, तार सप्तक क्या है बताइए। सही उत्तर है इसमें सी, तार सप्तक जो है वो सात कवियों की रचनाएं है इसके अंदर तार सप्तक में। दसवां और आखिरी प्रश्न, इसका उत्तर आप कमेंट करके दीजिएगा। अच्छी भाषा की अच्छाई इसी में है कि वह भाषा और अनुभूति के अद्वैत को स्थापित करे। उपरोक्त कथन किसका है? अज्ञेय का, मुक्तिबोध का, नागार्जुन का या निराला का? तो इसका उत्तर आप कमेंट करके दीजिएगा। मैं प्रयोगवाद का अगुवा नहीं पिछलगुआ हूँ, उपयुक्त कथन किसका है? दिनकर, जगदीश गुप्त, मुक्तिबोध या निराला? सही उत्तर है ए, दिनकर का। दूसरा प्रश्न, प्रयोग अपने आप में इष्ट नहीं वरन वह साधन है, यह कथन किसका है? मुक्तिबोध, अज्ञेय, शमशेर, रामविलास शर्मा। सही उत्तर बी, अज्ञेय का। तीसरा प्रश्न, तीसरा सप्तक का प्रकाशन वर्ष क्या है? 1943, 1957, 1959 या कोई नहीं? सही उत्तर है सी, तीसरे का प्रकाशन वर्ष है उन्नीस सौ उनसठ। पहले, दूसरे और चौथे का क्या है प्रकाशन वर्ष वो आप बताइएगा कमेंट करके। चौथा प्रश्न, शिलापंख चमकीले किस कवि की रचना है? अज्ञेय, सर्वेश्वर दयाल सक्सेना, गिरिजा कुमार माथुर, शमशेर। सही उत्तर है बी, सर्वेश्वर दयाल सक्सेना। और कक्षा बारह सरयू की पीडीएफ भी तैयार हो गई है गद्य पद्य की, अगर कोई लेने का इच्छुक है तो इन दिए गए नंबरों पे व्हाट्सअप मैसेज करें और गूगल पे के जरिए सामान्य सा शुल्क है वो देकर आप उसे प्राप्त कर सकते हैं अगर चाहें तो। पांचवा प्रश्न है, निम्न में से कौन सा वर्ग प्रयोगवाद का केंद्र है? पहला मध्य वर्ग लघु मानव, उच्च वर्ग, निम्न वर्ग या उपयुक्त सभी।
सही उत्तर है ए, मध्यवर्गीय लघु मानव प्रयोगवाद का केंद्र है। छठा प्रश्न, पश्चिम में प्रयोगवादी आंदोलन न्यू सिग्नेचर के पुरोधा थे। पश्चिम में और आंदोलन है new signature. Ezra Pound, T S Eliot, Stephen Spender, Coleridge. सही उत्तर है बी, टी एस इलियट थे न्यू सिग्नेचर के पुरोधा। सातवां प्रश्न, मुक्तिबोध की ब्रह्म राक्षस और अंधेरे में कविताओं की वर्णन शैली है। मिथकीय, फैंटेसी, पुराकथात्मक, बिंबात्मक। सही उत्तर है बी। आठवां प्रश्न है, वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दिया करें और जब भी वीडियो देखें आप सभी को शेयर कर दिया करें ताकि जितने ज़्यादा को शेयर करेंगे उतने ज़्यादा लोग जुड़ पाएंगे और लाभ ले पाएंगे इन चीज़ों का। संशय की एक रात किस प्रकार का काव्य ग्रंथ है? प्रबंध काव्य, खंड काव्य, कविता या नाटक? सही उत्तर है बी, खंड काव्य। नौ नंबर प्रश्न, भारत भूषण अग्रवाल की काव्य रचना नहीं है, जो नहीं है वो बतानी है। छवि के बंधन, ओ अप्रस्तुत मन, उतना वह सूरज, उत्तर कथा। सही उत्तर है डी, उत्तर कथा ये नहीं है। आखिरी प्रश्न, इसका उत्तर आप कमेंट करके दीजिएगा। अग्नि लीक के रचनाकार कौन है? जगदीश गुप्त, भारत भूषण अग्रवाल, कुंवर नारायण, डॉक्टर विनय। क्या उत्तर होगा अग्नि लीक के रचनाकार का? कमेंट करके उत्तर दीजिएगा। अच्छा लगा तो लाइक करें और सभी को शेयर कर दें। पहली बार वीडियो देख रहे हैं चैनल पर आप तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि जब भी वीडियो डालें उसकी भी सूचना आपको मिलती रहे।